लिए लेकर आए हैं बीए प्रथम वर्ष के सेकंड सेमेस्टर विषय शिक्षा शास्त्र के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न। यह भाग पाँच चार भाग हम करवा चुके हैं, वो प्लेलिस्ट में पड़े हुए हैं तो आप देख सकते हैं, जिसमें हम दो यूनिट करवा चुके हैं, यह यूनिट तीसरी है। तो चलिए अपने प्रश्नों की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर एक, शिक्षा नीति अठारह सौ चौवन किसने तैयार की थी? चार्ल्स वुड ने तैयार की थी। क्वेश्चन नंबर दो, वुड के घोषणा पत्र ने भारत में विश्वविद्यालय की स्थापना आदर्श मानक किए जाने का सुझाव दिया था लंदन विश्वविद्यालय को। क्वेश्चन नंबर तीन, शिक्षा नीति अठारह सौ चौवन में सहायता अनुदान किन विद्यालयों को देने की घोषणा की गई? केवल मिशनरियों को, केवल कंपनी को, केवल देसी को, इन सभी को। इसमें द ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर चार, वुड का आज्ञा पत्र प्रकाशित हुआ था उन्नीस जुलाई सन अठारह सौ चौवन को प्रकाशित हुआ था। क्वेश्चन नंबर पाँच, इस घोषणा पत्र के अनुसार अब राज्य का सर्वोच्च शिक्षा अधिकारी क्या कहलाता है? लोक शिक्षा संचालक कहलाता है। क्वेश्चन नंबर छः, कलकत्ता मुंबई में विश्वविद्यालय की स्थापना का आदर्श किसे बनाया गया? लंदन विश्वविद्यालय को बनाया गया था। क्वेश्चन नंबर सात, एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना कब हुई? सत्रह सौ चौरासी ईस्वी को हुई। क्वेश्चन नंबर आठ, वाराणसी में संस्कृत कॉलेज की स्थापना किसने की? रेजिडेंट जॉनथन डंकन ने की। क्वेश्चन नंबर नौ, कलकत्ता में फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना किसने की? लॉर्ड वेलेजली ने की। क्वेश्चन नंबर दस, श्रीमती कैंपबेल ने मद्रास में एक महिला आश्रम की स्थापना कब की? सन सत्रह सौ सतासी ईस्वी में की। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, शिक्षा के क्षेत्र में वाल्चर प्रणाली का परीक्षण किसने किया? डॉक्टर एंड्रयू बेल ने किया। क्वेश्चन नंबर बारह, अठारह सौ तेरह के चार्टर एक्ट द्वारा मिशनरियों को क्या अधिकार मिला? धर्म का प्रचार करने व शिक्षण कार्य फैलाने का अधिकार मिला। क्वेश्चन नंबर तेरह, अंग्रेजी माध्यम से शिक्षा देने के लिए विद्यालयों की स्थापना कब की गई? सन अठारह सौ तीस ईस्वी के बाद की गई। क्वेश्चन नंबर चौदह, बेनीवोलेंट इंस्टीट्यूशन नामक शिक्षा शिक्षण संस्था की स्थापना किसने की? मैकाले ने की। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, ग्रेट ब्रिटेन की एशियाई प्रजा की सामाजिक स्थिति नामक पुस्तिका का लेखक था चार्ल्स ग्रांट था। क्वेश्चन नंबर सोलह, वुड घोषणा पत्र में सबसे अधिक किस बात पर बल दिया गया? अनुदान पर। क्वेश्चन नंबर सत्रह, भारतीय शिक्षा आयोग अठारह सौ बयासी की प्रमुख सिफारिश निम्न में से क्या थी? प्राथमिक शिक्षा का विकास, माध्यमिक स्कूल निजी संस्थाओं को सौंप दिए जाएं, ऐसा पाठ्यक्रम लागू किया जाए जिससे छात्रों को औद्योगिक तथा व्यापारिक क्षेत्र में आगे बढ़ने का मौका मिले। उपर्युक्त सभी। इसमें द ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर अठारह, वुड से आदेश पत्र में कहाँ पर विश्वविद्यालय खोलने के लिए कहा गया?
कोलकाता, मुंबई तथा चेन्नई। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, प्राच्य पाश्चात्य विवाद में प्राच्यवादियों ने निम्न में से क्या तर्क दिया? एक लाख रुपए प्रति वर्ष शिक्षा पर व्यय किया जाए, प्राच्य विद्या भारतीयों के स्वभाव और प्रवृत्तियों के अनुकूल विकसित हो, पाश्चात्य शिक्षा से मदरसों और पाठशालाओं को आघात पहुंचेगा। उपर्युक्त सभी। इसमें द ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर बीस, वुड्स घोषणा पत्र कब जारी किया गया? उन्नीस जुलाई सन अठारह सौ तिरपन ईस्वी को किया गया। क्वेश्चन नंबर इक्कीस, वुड्स घोषणा पत्र में निम्न में से क्या दोष था? भारतीय विश्वविद्यालयों की उपेक्षा की गई, शिक्षा को पूर्णतः राज्य के अधीन कर दिया गया, सरकारी नौकरियों में केवल सुशिक्षित व्यक्तियों को ही प्राथमिकता। उपर्युक्त सभी। इसमें उपर्युक्त सभी द ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर बाईस, लॉर्ड मैकाले गवर्नर जनरल की काउंसिल का कानूनी सलाहकार बनकर भारत कब आया? दस जून अठारह सौ चौंतीस ईस्वी में आया था। क्वेश्चन नंबर तेईस, लॉर्ड मैकाले के सुझावों को मानकर गवर्नर विलियम बेंटिक ने भारतीयों के लिए शिक्षा संबंधी किस नीति की घोषणा की? सबसे अधिक धनराशि अंग्रेजी शिक्षा पर व्यय की जाए, संस्कृत, अरबी तथा फारसी की शिक्षण संस्थाएं बंद कर दी जाएं, प्राच्य साहित्य के मुद्रण और प्रकाशन पर कोई खर्च न किया जाए। उपर्युक्त सभी। इसमें द ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर चौबीस, शिक्षा के क्षेत्र में निस्यंदन सिद्धांत का जनक कौन था? लॉर्ड मैकाले था। क्वेश्चन नंबर पच्चीस, निस्यंदन के सिद्धांत के प्रतिपादन का कारण निम्न में से क्या है? उच्च वर्ग को शिक्षित करके उन्हें जनसाधारण की शिक्षा का उत्तरदायित्व देना, कंपनी के पास जनसाधारण की शिक्षा के लिए आवश्यक धन का अभाव, ऐसे उच्च शिक्षितों शिक्षित व्यक्तियों की आवश्यकता थी जिन्हें उच्च पदों पर आसीन करके शासन को सुदृढ़ बनाया जा सके। उपर्युक्त सभी। इसमें द ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर छब्बीस, अंग्रेजों ने भारत में एक नवीन वर्ग का निर्माण किया जो शासक की कृपा प्राप्त करने के लिए सर्वत्र प्रयत्नशील रहता था। यही कारण है कि निस्यंदन सिद्धांत जिस उद्देश्य के लिए लाया गया था उसको प्राप्त करने में पूर्णतः असफल रहा। यह कथन किसका है? यह पंडित जवाहरलाल नेहरू जी का कथन है। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, भारत में आधुनिक शिक्षा का जन्मदाता किसे कहा जाता है? चार्ल्स ग्रांट को कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, सरकार ने बंगाल में लोक शिक्षा समिति की स्थापना कब की? सन अठारह सौ तेईस ईस्वी में की। क्वेश्चन नंबर उनतीस, अठारह सौ तैंतीस ईस्वी के आज्ञा पत्र की मुख्य बात क्या थी? धनराशि एक लाख से बढ़ाकर दस गुनी कर दी गई। समस्त देशों के मिशनरियों नरी भारत में प्रवेश कर सकेंगे। धर्म, वंश, वर्ण के आधार पर कोई भारतीय कंपनी की नौकरी के लिए अयोग्य नहीं ठहराया जाएगा। उपर्युक्त सभी। इसमें द ऑप्शन सही है।
क्वेश्चन नंबर तीस, भारत में अंग्रेजी शिक्षा का प्रतिपादक निम्न में से कौन था? लॉर्ड मैकाले था। क्वेश्चन नंबर इकतीस, वुड के घोषणा पत्र की निम्न में से क्या विशेषता है? शिक्षा प्रदान करना सरकार का कर्तव्य है। शिक्षा का उद्देश्य बौद्धिक नैतिक विकास के साथ साथ राजकीय तंत्र में योग देने वाले व्यक्तियों का निर्माण करना। भारतीय तथा अंग्रेजी भाषा को शिक्षा का माध्यम स्वीकार किया गया। उपर्युक्त सभी को इसमें द ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर बत्तीस, वुड के घोषणा पत्र की प्रमुख सिफारिश निम्न में से क्या है? शिक्षा नीति के संगठन का उद्देश्य अंग्रेजी भाषा तथा देसी भाषाओं का उच्च का शिक्षा का माध्यम बनाना, जन शिक्षा के प्रसार की घोषणा, उपर्युक्त सब इसमें द ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर तैंतीस, अपने राज्य में प्राथमिक शिक्षा को अनिवार्य बनाने की घोषणा किसने की? महाराजा बड़ौदा ने की। क्वेश्चन नंबर चौंतीस, गोखले ने केंद्रीय धारा सभा के समक्ष अपना बिल प्रस्तुत किया। सत्रह मार्च उन्नीस सौ दस ईस्वी को किया। क्वेश्चन नंबर पैंतीस, गोखले का अनिवार्य प्राथमिक शिक्षा संबंधी विधेयक गिरा तेरह वोटों के विरुद्ध अड़तीस वोटों से, इसमें ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर छत्तीस, गोखले बिल का संबंध था प्राथमिक शिक्षा से। क्वेश्चन नंबर सैंतीस, गोखले बिल की एक मुख्य बात थी छह से दस वर्ष के बालकों के लिए अनिवार्य शिक्षा। क्वेश्चन नंबर अड़तीस, हंटर आयोग की स्थापना के समय केवल दो प्रशिक्षण विद्यालय थे, जिनमें से एक लाहौर में था तथा दूसरा मद्रास में। क्वेश्चन नंबर उनतालीस, हंटर आयोग का मुख्य उद्देश्य था प्राथमिक शिक्षा का मूल्यांकन करना। क्वेश्चन नंबर चालीस, हंटर आयोग ने निम्न में से किसके संबंध में सुझाव नहीं दिए? प्रौढ़ शिक्षा। क्वेश्चन नंबर इकतालीस, भारतीय शिक्षा आयोग में कितने भारतीय सदस्य थे? सात सदस्य थे। क्वेश्चन नंबर बयालीस, भारतीय शिक्षा आयोग हंटर आयोग की नियुक्ति की गई तीन जनवरी सन अठारह सौ बयासी ईस्वी को। क्वेश्चन नंबर तैंतालीस, भारत में सर्वप्रथम दस प्लस दो प्लस तीन शिक्षा संरचना किस आयोग ने प्रस्तावित की? कोठारी आयोग ने। क्वेश्चन नंबर चवालीस, निस्यंदन सिद्धांत का समर्थन किसने किया? मैकाले ने किया। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस, किस सन में राष्ट्रीय ज्ञान आयोग की स्थापना हुई? 2005 में। क्वेश्चन नंबर छियालीस, वर्धा योजना तैयार की गई गांधी जी द्वारा। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस, गोखले बिल संबंधित था प्राथमिक शिक्षा से। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस, मैकाले ने अपने विवरण पत्र की घोषणा की थी दस जनवरी 1812 ईस्वी को। क्वेश्चन नंबर उनचास, अधोलिखित छानने का सिद्धांत प्रतिपादित किया था मैकाले ने। क्वेश्चन नंबर पचास, शिक्षा के निस्पंदन सिद्धांत ने किस वर्ग की शिक्षा पर विशेष बल दिया? उच्च वर्ग की शिक्षा पर। स्टूडेंट, ये हो गए हमारे पचास क्वेश्चन। आगे के क्वेश्चन हम आपको अगले भाग में देंगे। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। Thank you.